Hello guys, welcome to the Masala Stories. आज हम बनाएंगे शाम की छोटी मोटी भूख के लिए बहुत ही अच्छा स्नैक्स। तो बनाते हैं। सबसे पहले पैन में एक चम्मच तेल डालें और हल्का सा गर्म होने पर हम उसमें एक चम्मच बटर डालेंगे और उसको भी मेल्ट होने में हल मेल्ट होने दें और थोड़ा सा गर्म हो जाने दें। अब हम उसमें पाँच से छः कलियाँ बारीक लहसुन डालेंगे कटा हुआ, और लहसुन डालने के बाद हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे, इसमें इसका कच्चापन निकल जाए लहसुन का। और अब हम उसमें दो हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई और इसको भी अच्छा सा भून लेंगे। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसको अच्छा सा सेक लें, थोड़ा सा हल्का ब्राउन हो जाए तब हम उसमें एक बड़ी शिमला मिर्ची काट के डालेंगे। इन सब्जियों को हमें अब ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा सा क्रंच रहना चाहिए। और अब हम मैगी को अपना कूट लेते हैं। मैंने तो उसी पैकेट में कूट लिया है जिसमें बिल्कुल छोटी-छोटी हो जाए मैगी, एकदम बारीक हो जाए, मतलब पाउडर नहीं बनाना है पर इसको अच्छे से तोड़ लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच ऑर्गेनो और एक पाउच पूरा पैकेट का, छोटा पैकेट आता है ना जो मैगी के साथ, वही हमें इसमें मैगी मसाला ऐड करना है। और थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक हमें कम डालना है क्योंकि मैगी मसाला में भी थोड़ा सा नमक होता है। और अब हम इसमें मैगी को डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी यहाँ हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना पानी डालना है कि मैगी हमारी हल्की सी गल जाए और सॉफ्ट हो जाए। और अब हम ढककर इसको दो मिनट के लिए पका लेंगे। अब देखिए हमारी मैगी पक गई है। अब हम इसमें दो चम्मच सोया सॉस और दो चम्मच शेजवान चटनी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन दोनों सॉस डालने के बाद इसमें भी मसा नमक होता है, तो इसलिए मैंने पहले नमक कम डाला है। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसको हम मैगी को एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। तो जब तक हमारी मैगी ठंडी हो रही है तब तक हम अपना आगे का प्रोसेस करते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे चार स्लाइस ब्रेड ली हैं और इसके चारों तरफ कॉर्नर कट कर लिए हैं। और इन ब्रेड को हम बेलन की सहायता से एकदम फ्लैट कर लेंगे और इसी तरीके से सारी ब्रेड कर लेंगे। हल्का सा एक दो बेलन मार लेंगे जिसमें जब हम इसमें मसाला भरें तो वो आराम से फैल जाए। थोड़ा थोड़ा सा आप चाहें तो यहाँ पे एक दो चम्मच पानी डाल सकते हैं और बेलन इसी तरीके से चला सकते हैं। अब हमारी जो मैगी प्लेट में रखी है वो भी ठंडी हो गई थोड़ी सी। तो अब हम इस मैगी को ब्रेड में अच्छे से रख के और दोनों तरफ से इसके कॉर्नर पानी की सहायता से दोनों तरफ से चिपका लेंगे जिसमें ये खुले नहीं। इसी तरीके से हम सारी ब्रेड को बेलन लगा लगा के थोड़ा सा पानी डालकर हल्का सा बेलन चला लें। एक दो चम्मच पानी ही लगाना पड़ेगा आपको बस। और इसी तरीके से सारी मैगी ब्रेड में रख कर और इसको हम चिपका लेंगे। अगर आपको यहाँ चिपकाने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसे एक चम्मच मैदा घोल के और उस तरीके से भी चिपका सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर पानी से ही चिपकाया है। तो देखिए मैंने इसमें मैगी रखी और ये पानी लगा के बेली थी ना, और अब इसको अगर आपको लग रहा है नहीं चिपकेगी तो आप थोड़ा सा ब्रश से या चम्मच से दोनों साइड से पानी लगा लें और इसको अच्छे से चिपका लें जिसमें ये बाइंड हो जाए। इसी तरीके से सारी ब्रेड्स के स्नैक्स मैंने इसी तरह से चिपका लिए हैं गाइस। और अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था। अब हमारा तेल गरम हो गया है और अब हम इसको मीडियम लो गैस पे स्नैक्स डालकर ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। एक तरफ से हल्का सा सिक जाने के बाद ही आप इसे पलट पलट देंगे तो दोनों तरफ से अच्छा से सिक जाएगा। और अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इसको एक किसी छन्नी में निकाल लीजिए जिसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो नीचे प्लेट में आ जाता है, या फिर आप इसको निकालने के बाद पेपर नैपकिन में भी रख सकते हैं, जिससे जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो सारा उसमें आ जाता है। और देखिए हमारे कितने टेस्टी क्रिस्पी स्नैक्स तैयार हैं। मैं इसको कट करके भी दिखाती हूँ। और आप ये आवाज़ सुन रहे हैं ना, कितनी क्रंची आवाज़ आ रही है इसमें। तो हमारे स्नैक्स तैयार हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.